Hello everyone, welcome back to my channel. और दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। और देखिए सुबह सुबह का समय है, बच्चों के लिए मैं स्कूल के लिए लंच तैयार कर रही हूँ। और मैंने ना करेले बना रही हूँ मैं cooker में आज Bharwa krele. तो मैं करेले जो है मैंने रात को धोकर नमक लगाकर रख दिए थे और अभी धोकर निचोड़ कर उन्हें मैं फ्राई कर रही हूँ cooker में। और इधर मैंने जो करेले का छिलका उसको भी धो के रख दिया, निचोड़ने के लिए रखा है। और इधर देखिए करेले फ्राई हो रहे हैं। और मैंने प्याज को ना मोटा मोटा कद्दूकस किया, चार से पाँच मैंने प्याज लिए थे। तो मैं मोटा मोटा कद्दूकस करती हूँ, उससे जो है मसाला जल्दी भुनता है, मिक्सी वाला मसाला जल्दी नहीं भुनता। यहाँ पे देखिए अच्छे से मैं फ्राई कर लेती हूँ, लाल कर लेती हूँ करेलों को। तो आप भी बनाएं तो cooker में इस तरीके से बनाइएगा, बहुत ही अच्छी और टेस्टी करेले की रेसिपी बनती है। और यहाँ पे देखिए प्याज मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिए हैं और इसमें मैं सौंफ ऐड कर रही हूँ। तो करेलों में ना सौंफ मस्ट है, सौंफ ज़रूर डालिए करेलों में, उसका टेस्ट भी अच्छा आता है, उससे कड़वे भी नहीं बनते। और करेलों की जो तासीर है वो गर्म होती है, तो सौंफ की तासीर ठंडी होती है। तो आप ज़रूर सौंफ जो है डालिए करेलों के अंदर। और प्याज में मैंने देखिए मसाले में मैंने सौंफ ऐड की है, नमक, मिर्च और हल्दी नहीं ऐड करती, हल्दी बाद में डालती हूँ, थोड़ा सा अमचूर पाउडर, जीरा पाउडर। तो आपके पास जो भी मसाले हों आप ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने प्याज में सारे जो मसाले मिक्स करके अच्छे से इनको ऐड कर लिया। अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है। और फिर मैं इनको भरूंगी करेलों के अंदर। करेलों को भी आपने अच्छे से फ्राई कर लेना। और देसी करेले हैं तो कड़वे बिल्कुल नहीं बनते, इनको मैंने नमक लगा के रात में रखा था और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो आपके भी बच्चे खाएंगे ज़रूर, मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं ऐसे। मैं अक्सर प्याज वाले ही करेले बनाती हूँ, सूखे कभी-कभी ही बनाती हूँ, ज़्यादातर प्याज वाले। तो देखिए मैंने करेलों को अच्छे से इधर फ्राई कर लिया, ठंडे होने के लिए रख दिया है। और इधर जो मैंने करेले का छिलका था ना उसको भी मैं धीरे-धीरे फ्राई कर रही हूँ, वो भी अच्छा लगता है, उसको भी फेंकना नहीं चाहिए, आप उसे भी यूज़ में लाइए। और कई लोग तो भर भी लेते हैं मसाले के साथ ही, प्याज़ों के साथ मिक्स करते हैं, पर मैं अलग से ही इनको फ्राई करती हूँ। और इधर मैं बना रही हूँ पूड़ी। तो सुबह का समय है तो बहुत बिजी रूटीन होता है सुबह सुबह। बच्चों के टिफ़िन में मैं दे रही हूँ आज करेला और पूड़ी। तो पूड़ी के साथ सूखी सब्जी करेले की बहुत अच्छी बनती है। और ये वैसे भी ग्रेवी वाली है तो बच्चे खुश होकर खाते भी हैं। और यहाँ पे मैंने सारे करेले देखिए भर के अच्छे से रख लिए हैं। मसाले को मैं भूनती नहीं हूँ क्योंकि ये मसाला जल्दी से पक जाता है, तो कच्चा ही प्याज मैं भर देती हूँ। और यहाँ पे मेरा जो करेले का छिलका है वो भी फ्राई हो गया। और मैं करेलों को Bharwa krele जो मैंने भरे हैं मसाले से उनको फिर से फ्राई करूँगी इस छिलके के साथ भी। दो तीन मिनट के लिए अच्छे से ब्राउन कर लूँगी करेलों को तेज़ गैस पे। सारे करेले मैंने ऐड कर दिए अच्छे से इनको हिला के उलट पलट करके धीरे धीरे उलट पलट करती हूँ ताकि मसाला निकले ना। वैसे ये मसाला निकलता नहीं है क्योंकि मैं कट बहुत ज़्यादा छोटे लगाती हूँ करेलों में।
तो अच्छे से इनको मैं भून लूँगी और करेले जो है हमारे फ्राई हो जाएँगे एकदम लाल। तो देखिए करेले हो गए फ्राई। और जो मसाला बचा हुआ है ना प्याज का तो मैं ज़्यादा मसाला बनाती हूँ ताकि जो बच्चे करेले ना खाएँ तो वो मसाले से भी खा लेते हैं। तो प्याज़ों का मसाला बचा हुआ भी मैंने इसी में ही ऐड कर दिया करेलों के ऊपर ही और अच्छे से अलट पलट करके, कोट करके करेलों को। तो अच्छे से मैं उनको भी भून लेती हूँ और हल्का सा पानी का छींटा लगा के मैं cooker बंद करके दो या तीन विसल में हमारे करेले जो है बनकर तैयार हो जाते हैं। और बहुत ही ज़्यादा इजी रेसिपी है और जल्दी बनती है, इसमें ऑयल ज़्यादा नहीं लगता और मिनटों में पाँच मिनट में आपके जो है करेले बनकर रेडी हो जाते हैं। तो देखिए दो या तीन विसल में मेरे करेले बनकर बिल्कुल रेडी हैं। कितने अच्छे कलर भी आया और बिल्कुल देखिए नीचे लगा भी नहीं है और पानी भी मैंने हल्का सा छींटा लगाया था तो जिससे स्टीम से हमारे करेले बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं क्योंकि करेला कड़क होता है। तो इससे जो एकदम सॉफ्ट हो जाता है और देखिए करेले बन गए और अच्छे से फ्राई भी हो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि कम तेल में बनाए हैं तो फ्राई ना हो। तो मैं पहले फ्राई कर लेती हूँ करेलों को और देखिए कलर भी अच्छा आ गया और आप इसको पराठे के साथ खाइए, पूड़ी के साथ खाइए तो बहुत अच्छी रेसिपी है ये। सुबह सुबह मैं बच्चों को नाश्ता दे रही हूँ, बड़ी बेटी मेरी गर्म दूध पीती है उसके लिए गर्म दूध और कबीर के लिए यहाँ पे मैं बनाना शेक बनाती हूँ तो उसमें मैं डालती हूँ गोंद कतीरा, जो मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया था, मैं भिगो के रखती हूँ। तो थोड़ा सा भिगोते हैं और ये फूल जाता है। तो मस्त आप भी ज़रूर खाइए गोंद कतीरा गर्मियों में बच्चों को ज़रूर दीजिए। इससे हमारी हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं और पेट की गर्मी दूर होती है। तो ये नाश्ते में मेरा बेटा ज़रूर पीता है। तो आप भी अपने बच्चों को दीजिए और ख़ुद भी पीजिए, दही में, लस्सी में, किसी चीज़ में भी गोंद कतीरा डालकर पीजिए अच्छा भी लगता है और हमारे लिए फ़ायदेमंद है। और यहाँ पे मैं शाम को डिनर में बना रही हूँ मटर पनीर और जब पनीर आता है घर में तो शहरी को देखिए, पनीर खाने आ जाता है, ये अपने आप ही से पता चल जाता है कि पनीर आया और पनीर के पीस दो खा के और ये अब चला जाएगा। और इसको बहुत पसंद है पनीर तो इसको हम ज़रूर देते हैं जब भी लाते हैं पनीर। तो देखिए शहरी अब खा पी के जा रहा है और यहाँ पे मैंने मसाला भून लिया है, प्याज, लहसुन। और मैं पूरी रेसिपी आपको नहीं दे रही हूँ मटर पनीर की तो बस मैं बता रही हूँ कि मैंने डिनर में ये बनाई थी रेसिपी। मटर को भिगो रखा है, सफल मटर लाए थे और टमाटरों को भी मैंने मिक्सर में कर लिया है। और यहाँ पे मैंने सब्ज़ी को चढ़ा दिया था और सब्ज़ी हमारी जो है बनने वाली है अभी। और मैंने साथ में चटनी पीसी पुदीने और धनिए की और डिनर में मटर पनीर हमारा तैयार है। देखिए कितना अच्छा कलर आया और इसमें मैं थोड़ा सा धनिया डाल रही हूँ ऊपर से कसूरी मेथी। कसूरी मेथी ज़रूर डालिए हर सब्ज़ी में, इसके टेस्ट जो है और अच्छा बढ़ के आता है और टेस्टी भी लगती है सब्ज़ी। तो बताइएगा आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने विचार लिखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर भी किया कीजिए और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा और बताइएगा कैसा लगा वीडियो। धन्यवाद दोस्तों, bye bye, take care, bye.